मैं प्रधान मंत्री जी को हिर्दे से धन्यवाद देता हूँ, वित्य मंत्री जी को वधाई देता हूँ ये वजट द्विक्षित भारत के निर्मान की न्यू का वजट है एक बेवफसाली गौरफसाली सम्पन सम्रिद और सक्तिसाली भारत के निर्मान का बजट है और इसमें विसेश कर किसान गरीब महलाएं युवा और मध्धंबर के कल्यान पर विसेश रूफ से ध्यान दिया गया है ये बजट इन सब वर्गों के जीवन में क्रान्तिकारी परिवर्टन करेगा ग्रामीड विकास और किसान की जिन्दगी बदलेगा किसान की दृष्टी से अगर देखें तो इसमें सभी पक्षों पर ध्यान दिया गया है उत्पादन बढ़ाना क्योंकि लावत तब होगा जब उत्पादन बढ़ेगा उसके लिए फल सबजी और अनाच की 109 नई बैराइटी बीज की वो जारी की जाएगी जो जलवायू अनकूल होगी और ग्लोबल बार्मिंग के इस खत्रे में चाहे ज़्यादा तापमान हो या कमपाणी हो अच्छा उत्पादन देंगे नकेबल उत्पादन बढ़ाने की बात है अपे तु लागत घटाने के प्रत्म बीस बजट में हैं किसान को किसान क्रेडिट कार्ड हो या सस्ता रिन हो उसके कारण किसान की लागत घटेगी प्रधान मंतरी किसान सम्मान जैसी योजना से जो छोटे और सीमान की किसान है उनकी लागत में कमी आएगी इनपुट डालने का मौका इस राशी से उनको मिलेगा लेकिन उत्पादन के ठीक दाम देने के लिए MSP पर खरीदी सुनिश्चित की गई है और अभी अभी जो हमने खरीफ की 14 फसलों की MSP जिन दरों पर होगी वो MSP की दरें हमने जारी की थी इस से किसान को ठीक दाम मिलना सुनिश्चित होगा किसान को ठीक दाम मिलेंगे लेकिन इसके साथ साथ इस बजट में एक बात पर विसेश रूफ से ध्यान दिया गया है उत्पादन की लागत घटाने पर और उत्पादन की लागत घटाने के लिए और आने वाली पीडियों के लिए सुरक्षित धरती बची रहे इसके लिए प्राकृतिक खेती पर व्यापक प्यमाने पर ध्यान देने की घोशना बित्त मंत्री जी ने अपने बजट भासन में की है और ये प्रधान मंत्री जी का भी मिसन है और इस प्राकृतिक खेती के मिसन में हम किसानों को प्रिसिक्षित करेंगे प्राकृतिक खेती के लिए प्राकिर्टिक खेती में केमिकल फ्रीट लाइजर का इस्तेमाल नहीं होगा तो जो उत्पाद होगा उसका फल हो सबजी हो अनाज हो वो मनुस्य के लिए बहुत हितकारी होगा कई बीमारियों से बचेंगे और धरती का स्वास्थ भी सुधरेगा तो प्राकिर्टिक खेती का मिसन आएगा किरसी में डिजिटल इन्फरा तैयार करने की बात कही गई है जैसे किसान कई परेसानियों से बच जाएगा और विसेसकर दलहन और तिलहन का उत्पादन बढ़े किसान को भी ठीक दाम मिले इसलिए दलहन की तीन फसल उरद, मसूर और तूर, अरहर वो अगर किसान पैदा करेगा तो पूरी MSP पे खरीद होगी उसके लिए सम्रिधी पोर्टल भी लांच किया गया है और हमारा देश दलहन और तिलहन के उत्पादन में आत्व निर्वर बने इस बात का प्रत्म किया जाएगा